नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। लोहड़ी 2024 डेट तेरह या चौदह जनवरी कब है लोहड़ी का पर्व, जाने कैसे और क्यों मनाया जाता है यह पर्व, आइए जानते हैं वीडियो में। तो सिखों और पंजाबियों के लिए लोहड़ी खास मायने रखती है। यह पर्व मकर संक्रांति से एक दिन पहले मनाया जाता है। इस त्यौहार की तैयारियां कुछ दिन पहले ही शुरू हो जाती हैं। लोहड़ी के बाद से ही दिन बड़े होने लगते हैं, यानी माघ मास शुरू हो जाता है। यह त्यौहार पूरे विश्व में मनाया जाता है। हालांकि पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में ये त्यौहार बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। लोहड़ी की रात को सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं, जिसके बाद अगले दिन मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कब मनाया जाएगा लोहड़ी का पर्व। मकर संक्रांति से एक दिन पहले लोहड़ी का पर्व मनाया जाता है। सूर्य मकर राशि में 15 जनवरी को सुबह दो बजकर तैंतालीस मिनट पर प्रवेश करेंगे, इसलिए उदया तिथि को मानते हुए मकर संक्रांति का पर्व 15 जनवरी दिन सोमवार को मनाया जाएगा। वहीं मकर संक्रांति से एक दिन पहले लोहड़ी का पर्व मनाया जाता है, इसलिए लोहड़ी का पर्व 14 जनवरी दिन रविवार को मनाया जाएगा। लोहड़ी का पर्व सूर्यदेव और अग्निदेव को समर्पित है। आइए जानते हैं कैसे मनाते हैं लोहड़ी का पर्व। लोहड़ी का पर्व बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। लोहड़ी पर्व की रात को खुली जगह पर लकड़ी और उपले का ढेर लगाकर आग जलाई जाती है। फिर पूरा परिवार आग के चारों ओर परिक्रमा करता है। उसमें नई फसल, तिल, गुड़, रेवड़ी, मूंगफली आदि को अग्नि में डालते हैं। साथ ही महिलाएं लोकगीत गाती हैं और परिक्रमा पूरी करने के बाद एक दूसरे को लोहड़ी की बधाई भी देते हैं। अगर कोई मन्नत पूरी हो जाती है तब गोबर के उपलों की माला बनाकर जलती हुई अग्नि को भेंट किया जाता है। इसे चरखा चढ़ाना कहते हैं। इस पर्व के लिए ढोल नगाड़ों को पहले ही बुक कर लिया जाता है और सभी लोग ताल से ताल मिलाकर नाचते हैं। तो ये रही अहम जानकारी।